नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel DK knowledge show पे आपका स्वागत है। तो दोस्तों, रूस और यूक्रेन का विवाद अपने चरम पर पहुंच गया है। रूस के सैन्य बल यूक्रेन की सीमा पर मौजूद हैं और भारी संख्या में मौजूद हैं और अब इसकी पुष्टि मैक्सर की हाई रेजोल्यूशन वाली तस्वीरों ने कर दिया है, जो पिछले 48 घंटों में ली गई है। इसको आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इसमें बेलारूस, क्रीमिया और पश्चिमी रूस में बड़े पैमाने पर सैन्य जमावड़े को देखा जा सकता है। तस्वीरों में अग्रिम मोर्चे पर तैनात लड़ाकू विमान और फाइटर बॉम्बर्स को भी देखा जा सकता है। दोस्तों, रूस ने ज़्यादातर यूक्रेन के उत्तरी और उत्तरी पूर्व में अपनी सेना की मौजूदगी को बढ़ाया है। इसके अलावा क्रीमिया में रूस का एक बड़ा सैन्य बेस शामिल है, जिसको रूस ने 2014 में यूक्रेन से कब्जा लिया था। मौजूदा अनुमान और कई रिपोर्ट के अनुसार रूस ने यूक्रेन बॉर्डर पर एक से डेढ़ लाख सैनिकों के साथ यूक्रेन को घेरे हुए है। इसके साथ ही रूस का सबसे बड़ा डेवलपमेंट देखने को मिला है और वो है एस फोर हंड्रेड, जिसको रूस ने बेलारूस में तैनात कर दिया है और एस फोर हंड्रेड की तैनाती ने यूक्रेन को अंदर से भयभीत कर दिया है। साथ ही विश्व की प्रमुख शक्तियां जो यूक्रेन के साथ खड़ी हैं वो भी सहम गई हैं। रूस ने अपने परमाणु हथियारों को भी एक्टिव कर दिया है और उसकी तैनाती भी बेलारूस में की गई है। दोस्तों, कई अमेरिकी रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि रूस 16 फरवरी या 20 फरवरी को यूक्रेन पर हमला करेगा। तो दोस्तों, युद्ध की तैयारियों को रूस का युद्धाभ्यास ही बता रहा है, जिसमें रूसी सेना बेलारूस के साथ 10 फरवरी से ही युद्धाभ्यास कर रही है। हालांकि इस विनाशक युद्ध को टालने के लिए भी कूटनीतिक प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन रूस जिद पर अड़ा हुआ है और रूस को पता है कि अब नहीं तो कभी नहीं। दरअसल यूक्रेन पूर्व सोवियत यूनियन का हिस्सा था, जिसको अमेरिका ने शीत युद्ध में तोड़ दिया था और अब यूक्रेन को नाटो में शामिल कराना चाहता है और इसीलिए रूस भड़का हुआ है। दोस्तों, अमेरिका और रूस के राष्ट्रपति की वार्ता भी फेल हो चुकी है और इसके साथ ही जर्मनी और फ्रांस की कोशिशें भी नाकाम साबित हुई हैं और रूस किसी कीमत पर पीछे नहीं हटना चाहता। इसी को देखते हुए अमेरिका ने भी अपने पैराट्रूपर्स को पोलैंड में उतार दिया है और रूस पर भारी भरकम प्रतिबंध लगाने की धमकी दी है। लेकिन रूस को चीन के साथ के कारण अमेरिकी प्रतिबंधों का कोई असर नहीं हो रहा है, क्योंकि चीन रूस को आर्थिक सहायता दे सकता है, जिससे रूस की अर्थव्यवस्था युद्ध के बाद अमेरिकी प्रतिबंधों के कारण तबाह होने से बच जाएगी और इसको लेकर रूस चीन में सहमति बन गई है। इस युद्ध का सबसे बड़ा इम्पैक्ट भारत पर होगा, क्योंकि रूस को खुला समर्थन और आर्थिक सहयोग के कारण रूस चीन के पाले में पूर्णतः चला जाएगा। और अगर अमेरिका रूस पर भयंकर प्रतिबंध लगा देता है तो भारत और रूस के एस फोर हंड्रेड डील को भी गहरा धक्का लगेगा, क्योंकि भारत को पांच एस फोर हंड्रेड में से सिर्फ एक एस फोर हंड्रेड की डिलीवरी हुई है और बाकी चार एस फोर हंड्रेड आने वाले हैं, जिसको चाइना भी रोकना चाहता है। ऐसे में रूस और यूक्रेन का विवाद अगर जंग में बदलेगा तो भयंकर उथल-पुथल निश्चित है। इस पर आपकी क्या राय है दोस्तों, comment करें। साथ ही लेटेस्ट खबरों के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।